सब्सक्राइब कीजिए sanskrit darshan चैनल को और नोटिफिकेशन घंटी को दबाएं, जिससे संस्कृत से संबंधित video आपको सबसे पहले प्राप्त हों।
sanskrit darshan चैनल में आप सभी का स्वागत है। और चतुर्थ विभक्ति चल रही है, तो मैं यहाँ थोड़ा सा लिख दूं, फिर आपके बारे में इसके बारे में बताएंगे थोड़ा। चतुर्थी विभक्ति, ठीक है। चतुर्थी विभक्ति के बारे में हमने पिछले कुछ सूत्रों को जाना, आज हम कुछ सूत्रों के बारे में जानेंगे। मैं पहला एक सूत्र ले लेता हूं मैं, रुच्यर्थानां प्रियमाणः, ठीक है, रुच्यर्थानां प्रियमाणः। अब मैं इस सूत्र को थोड़ा सा व्याख्या करूंगा तो बातें साफ होती चली जाएंगी। इसको देखिए, रुच्यर्थ है ना, और दूसरा है प्रियमाणा। रुच्यर्थ का मतलब क्या है और प्रियमाणा का मतलब क्या है? रुचि ही अर्थः येषां तेषां, इसका ये अर्थ है। रुचि अर्थ है, रुचि अर्थः येषां तेषां, रुचि अर्थ है जिनका उनका, ये इसका मतलब है। चलो इसको मैं हिंदी में लिख दूं, रुचि अर्थ है जिनका उनका, ठीक है। प्रियमाणा का मतलब क्या होता है? पसंद करने वाला, जिसको कोई चीज रुचिकर लगती है, ठीक है, प्रिय लगे, वो प्रियमाणा होता है। और इसी से जो पसंद करने वाला है, ठीक है ना, याद रखना, थोड़ी सी व्याख्याएं समझ लो, उसके बाद में फिर जो दिमाग में रहते हैं ना कि किस में लगाई जाए चतुर्थी विभक्ति, किस में संप्रदान कारक होगा, किस में क्या होगा, वो बात साफ हो जाती है। यहां कह रहा है कि रुच्यर्थानाम प्रियमाणः, रुचि अर्थ है जिनका उनका, अर्थात पसंद करने वाला, उसकी संप्रदान संज्ञा होती है।
ठीक है, अब संप्रदान संज्ञा किसकी हो गई? संप्रदान संज्ञा प्रियमाणा, जो पसंद करने वाला, पसंद करने वाला कोई भी व्यक्ति हो उसकी संप्रदान संज्ञा हो जाएगी। संज्ञा होगी यहां, लेकिन चतुर्थी विभक्ति किससे होगी? चतुर्थी संप्रदाने। ठीक है, इतना याद रखना, ये बहुत प्रश्न पूछ लिए जाते हैं कि संज्ञा क्या होती है और वो किस सूत्र से इसमें चतुर्थी विभक्ति आई है। अब देखिए, मैं इसके उदाहरण से आपको समझाने का प्रयास करूंगा। ठीक है, चलिए एक उदाहरण ले लेते हैं। बालक को लड्डू अच्छा लगता है। थोड़ा सा ध्यान देंगे ना तो आप ये सही से दिमाग में बिठा लो कि कोई भी चीज कठिन नहीं है, बस उस पर थोड़ा ध्यान देना पड़ता है। यहां पर देखिए, पहले आइए हम, रुचि अर्थ है जिनका उनका, यानी रुचि अर्थ, यानी रुचि अर्थ किसका है यहां? बालक का नहीं है, लड्डू का है। ठीक है ना, ये रुचिकर है किसके लिए? पसंद करने वाला कौन है यहां? बालक। तो केवल अगर हम इतना भी याद रखें कि जो पसंद करने वाला है उससे चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाता है, तब भी इसमें सीधा हो जाएगा। जो पसंद करने वाला है, रुचि किसको अच्छा लग रहा है? बालक को, तो यहां चतुर्थी विभक्ति लगा दो और वाक्य प्रयोग कर लिया जाएगा। क्या बन गया इसमें? बालकाय मोदकम रोचते। ठीक है, छोटी सी बात और बताता चलूं, यहां ये इसका अर्थ ऐसे ही नहीं लिया गया है। रुचि जो अर्थ ली गई है वो रुचि अर्थ है जिनका, यानी लड्डू रुचिकर हैं, ठीक है ना, इसीलिए बालक को अच्छे लगते हैं। तो यहां बालक को कोई कार्य करा रहा है अच्छे लगने के लिए, तो रुचि यहां रुचिकर जो चीज है, जो लड्डू हैं, याद रखना जो रुचि अर्थ है अर्थात रुचिकर धातु जो वस्तु प्रयोग होगी उसमें प्रथमा विभक्ति का प्रयोग किया जाएगा। ठीक है, कभी-कभी इसमें दिक्कत आ जाती है कि इसमें कौन सी विभक्ति का प्रयोग किया जाएगा। ये मैं आपको बताता चलूं साफ-साफ कि जो भी रुचिकर वस्तु है, जो भी चीज अच्छी लगे उसमें प्रथमा विभक्ति का प्रयोग किया जाएगा, जिसको अच्छी लगे उसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाएगा। बात साफ हो गई। एक बार और बता दूं, जो पसंद करने वाला है, जिसको जो वस्तु अच्छी लगती है, पसंद करने वाले में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। जो वस्तु पसंद आती है वो कर्ता के रूप में कार्य करती है एक तरह से, और उसमें प्रथमा विभक्ति का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो हम एक उदाहरण और लेंगे इसमें।
ऊंट को कांटे अच्छे लगते हैं। अब ऊंट को कांटे, गौर से देखिए, थोड़ा सा ध्यान देंगे तो बात साफ हो जाएगी। कांटा जो है रुचिकर वस्तु है, ये रुचि पैदा कर रही है। कांटे दूर से दिखा रहे हैं, रुचि उनमें दिख, दूर से देखने पर उसमें रुचि पैदा हो जाती है। किसको? ऊंट को। तो ऊंट कौन हो गया? पसंद करने वाला हो गया। और कांटे कौन हो गए? वो वस्तु जिसको ऊंट पसंद कर रहा है। तो यहां पसंद करने वाला तो ऊंट हो गया, और जिस वस्तु को पसंद किया जा रहा है तो वो कांटे हैं। तो पसंद किया जा रहा है उस वस्तु से प्रथमा का प्रयोग किया जाएगा और इससे चतुर्थी संप्रदान हो जाएगा। तो ऊंट में पहले संज्ञा चतुर्थी संज्ञा हुई, संप्रदान संज्ञा हुई और चतुर्थी संप्रदान से इसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग किया गया। क्रम क्रमेल काय, इसमें चतुर्थी हो जाएगी क्योंकि ऊंट पसंद करने वाला है। अब कांटे अच्छे लगते हैं, कांटों को पसंद कर रहा है, बहुत से हैं तो बहुवचन का प्रयोग किया जाएगा। तो क्या आ जाएगा? कंटकाह रोचन्ते। ठीक, ये कर्ता के रूप में कार्य करती है। जो रुच वाली जो धातु जो वस्तु है वो कर्ता के रूप में कार्य करती है, और जो पसंद करता है वो व्यक्ति संप्रदान के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो क्या बन गया इसमें? क्रमेलकाय कंटकाह रोचन्ते। उम्मीद है अच्छे समझ में आ रहा होगा। चलिए अब मैं तीसरा उदाहरण लेता हूं। हरि को भक्ति अच्छी लगती है। ठीक है, हरि को भक्ति अच्छी लगती है। यहां जो भक्ति है वो रुचिकर है, ठीक है ना, वो रुचि है उसमें किसकी? हरि की। तो हरि को क्या पसंद है? उसको भक्ति पसंद है, भक्ति में रुचि है। तो रुचि जो वस्तु है, या यहाँ वस्तु नहीं है, ये एक तरह से कोई चीज मान लीजिए, भक्ति जो शब्द है उसमें प्रथमा का प्रयोग किया जाएगा क्योंकि कर्ता के रूप में कार्य कर रही है, और पसंद करने वाला है भक्ति को वो हरि है, इसलिए इसके संप्रदान संज्ञा हो जाएगी और इसमें चतुर्थी का प्रयोग की लिया, कर लिया जाएगा। तो हरे भक्ति ही रोचते। भक्ति क्या है? जिसको हरि पसंद करता है, रुचिकर है भक्ति, इसलिए इसमें ये कर्ता की तरह प्रयोग की गई और प्रथमा विभक्ति का प्रयोग कर लिया गया है। तो मैंने ये रुच्यर्थानम प्रियमाणा एक छोटा सा सूत्र था, इसको समझाने का प्रयास किया, हालांकि बहुत सरल था, लेकिन दो चीजें इसमें बड़ी कंफ्यूजन वाली थी कि इसमें कैसे प्रथमा आती है, ये वाली थी, और पसंद करने वाला, ये थोड़ी सी दिक्कत थी बस, और कोई समस्या नहीं थी इसमें। चलिए अब मैं एक और इसमें सूत्र लेता हूं। दूसरा सूत्र है श्लाघ हुनुंग स्था शपाम जीप्स्यमाना, जीप्स्यमाना माना, ठीक है, ये विसर्ग है इसके पीछे। श्लाघ हुनुंग स्था शपाम जीप्स्यमाना, इस तरह से इसको प्रयोग करते हैं। ये सूत्र है, मैं इसकी यहाँ व्याख्या करूंगा, बातें साफ हो जाएंगी। बहुत सरल सूत्र है, एक बार देख लेंगे तो बातें साफ होती चली जाएंगी। देखिए श्लाघ देख लीजिए, पहला है श्लाघ हुनंग, ठीक है, स्था और शप, अब जीप से माना, जीप से मान, केवल यह माना छोड़ दीजिए, चलो माना लिख लीजिए, कोई समस्या नहीं है, बात एक ही है, हमें केवल इनके अर्थ को समझना है। श्लाघ का मतलब क्या होता है, यहां पर एक बात साफ करता चलूं, जब तक हमें इन चीजों के अर्थों को नहीं जान पाएंगे तब तक सूत्रों को जिंदगी भर रटते रहेंगे, वो कभी भी उनको साफ से समझ में नहीं आएगा। श्लाघ का मतलब होता है कथन, यानी कहना, ठीक है, या प्रशंसा करना, ये दो अर्थ होते हैं इसके। हुनुम का मतलब होता है अपनयन, अपनयन मतलब छिपना, यहां पे लगा दूंगा, चलो छिपना या छिपाना, यहां पर छिपाना प्रयोग किया गया इसके लिए। अपनयन मतलब एक इसका अर्थ होता है छिपाना, ठीक है। स्था का मतलब होता है ठहरना, शप का मतलब होता है उल्हाना देना, शप का मतलब होता है उपालंभ या कसम खाना, ठीक है। अब जीप से माना बचा, जीप से माना का सीधा तात्पर्य होता है जिसको जताना हो। एक बार इसको पूरा बताऊंगा मैं आपको। श्लाघ को कथन या प्रशंसा के रूप में जानते हैं, इसका हिंदी है। हुनु अपनयन या छिपाना में प्रयोग की जाती है। स्था ठहरना, शप उपालंभ या कसम खाना। जीप से माना जिसको जताना है, ठीक है, या यूं लिख लो जिसको जताना हो, हो भी कर सकते हैं यहां पर, है ना करके, जिसको जताना हो, जिस भी व्यक्ति को। अब यही बात हो जाती है कि जिसको जताना हो उसकी संप्रदान संज्ञा होगी, ठीक है। जिसको जताना हो उसकी संप्रदान संज्ञा होगी। इन धातुओं के योग में जिसको जिसको जताना है, जिसको बात बतानी है कि इसको, इसको इंग्लिश में एक तरह से कहते हैं इंडिकेट करना, दर्शाना, ठीक है। तो वहां जीप से माना जिसको जताना हो उसकी संप्रदान संज्ञा होगी, उसमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाएगा। उदाहरण देखते हैं। मित्र की प्रशंसा करता है, मित्र की प्रशंसा करता है। अब यहां प्रशंसा करी जा रही है, ठीक है ना, ये वाला प्रशंसा, जिसको जताना हो, यहां जताना सीधा मित्र के लिए ही है। जब प्रशंसा हो रही है मित्र की तो मित्र के लिए ही तो जताना हो गया, तो मित्र में उसकी संप्रदान संज्ञा हो जाती है, तो मित्र की हो जाएगी, तो मित्राय श्लाघ की आ जाती है, ठीक है, मित्राय श्लाघते, मित्र की प्रशंसा करता है। माता कसम खाकर बच्चे को छिपाती, ठीक है। अब गौर से देखना, बच्चे को छिपाती है, बच्चे को छिपाना है, कसम खाकर माता। अब कसम खा रही है, यहां पर जो कसम खा रही है, हो सकता है कि बच्चे को पिताजी के द्वारा डांट पड़नी थी और वो दौड़ करके माँ के पास पहुंच गया, तो पिताजी भी उसके पीछे पीछे वहां पहुंचे हैं, तो पूछ रहे हैं कि बच्चा कहाँ है, तो बच्चे की अपनी कसम खा लेती है कि नहीं मुझे नहीं पता, और बच्चे को छुपा जाती है। तो यहाँ उद्देश्य छिपाना किसका है, बच्चे को, याद रखना उद्देश्य किसका है, यहाँ जताना किसको है, बच्चे के लिए। बच्चे को छिपाने का उद्देश्य है यहाँ पर, जो जताना है, छिपाने का प्रक्रिया है वो बच्चे के लिए है, इसलिए यहाँ पर चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग बच्चे में हो गई। ठीक है, तो माता पुत्राय, अब छिपाने में क्या लगती है, हिनुते हनुते, इस तरह से इसमें प्रयोग कर लिया जाएगा। तो बच्चा यहां पर दर्शाया जा रहा है, याद रखना, ठीक है, इसलिए यहां पर चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया गया है। शिष्य गुरु के लिए ठहरता है। अब यहां पर थोड़ी बात समझ में आ जाएंगी, मैं थोड़ी सी एक बात बता दूं। शिष्य गुरु के लिए ठहरता है, तो ठहरना, मान लीजिए गुरु पैदल पैदल चल रहे हैं, पीछे से जो उनका शिष्य है कार लेकर आ जाता है, तो उसने देखा कि गुरु हमारे पैदल चल रहे हैं, उनको देख करके वो आगे से जाकर के वो अपनी कार को रोक लेता है। तो यहाँ उसका ठहरना गुरु के लिए है। तो यहाँ गुरु कौन हो गए, गुरु को जताना, यानी गुरु को दर्शाने के लिए, यानी कि गुरु को यहाँ पर बिठाना है, क्या उनको मैं अपनी कार में बिठा लूं जिससे कि फिर हम वो आराम से चले जाएंगे। तो यहाँ जो मुख्य उद्देश्य है गुरु, याद रखना, यहाँ जी जो जताने की प्रक्रिया है वो गुरु के लिए है, इसलिए यहाँ पर चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाएगा। तो क्या बन जाएगा, शिष्या गुरवे तिष्ठति। ठीक है, बहुत सरल तरीका है, बहुत सरल ये सूत्र हैं, इनमें दिक्कत नहीं आनी चाहिए। चलिए एक उदाहरण और लेंगे। मित्र के लिए कसम खाता है। मित्र के लिए कसम खाता है। यहां मित्र उद्देश्य है, याद रखना। यहां जो मित्र है जिसको जताना है वो मित्र है, मित्र को मतलब दर्शाना, मित्र के लिए कसम खाता है। अब कसम कब खाता है? कोई भी मित्र पर कोई विपत्ति पड़ती है तो मित्र उसकी हमेशा सहायता करते हैं। तो उसको कोई समस्या हुई होगी मित्र के लिए, तो उसके मित्र को बुलाया गया वहां और पूछा गया कि ये ये बात थी, तो मित्र के लिए वो कसम भी खा गया। तो यहाँ उद्देश्य जो था मित्र था, इसलिए यहाँ पर चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग कर लिया जाएगा। तो मित्राय, ठीक है, उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। मैं इसमें दो ही सूत्रों के द्वारा बताऊंगा क्योंकि लंबी वीडियो हो जाती है बहुत ज़्यादा, और आगे आने वाले समय में हम चतुर्थी विभक्ति में और सूत्र रह गए हैं उनके बारे में जानेंगे। आज इतना ही।